तो आज हम class10 की क्वाड्रेटिक इक्वेशन की टॉपिक quadratic formula लेकर आए हैं और इसमें हम quadratic formula के बारे में पढ़ेंगे। quadratic formula क्या होता है? If alpha and beta are the roots of quadratic equation ax square plus bx plus c equal to 0, then alpha equal to minus b plus root under b square minus 4ac by 2a alpha होता है और beta equal to minus b minus under root b square minus four a c by two a, ये बीटा होता है, इसका रूट होता है। इसी को हम क्वाड्रेटिक जो है फार्मूला कहते हैं, ठीक है। It is called quadratic formula. तो अब हम चलते हैं एक्सरसाइज 4.3, तो इसी से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन, थर्ड नंबर क्वेश्चन है इसका एक्सरसाइज का, find the roots of the following equations. पहला इक्वेशन है x minus one by x equal to three. तब इसका हम क्या करें, एल सी एम लेते हैं, तो x के नीचे नहीं कुछ है तो वन देंगे, तो ये हो जाएगा x, इसका एल सी एम हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर माइनस वन और थ्री से एक्स से गुना कर देते तो थ्री एक्स हो जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद, ठीक है। जब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते तो हो जाएगा x square minus one equal to three x. अब क्या करेंगे, एक्स वाला को एक तरफ कर लेते हैं, उधर हम क्या करेंगे कांस्टेंट यानी कि जीरो रखेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और थ्री एक्स उधर क्या है प्लस में है तो इधर आ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, x square minus three x minus one equal to zero. Here x equal to a equal to one, b equal to minus three और c equal to minus one. तो हम अल्फा का वैल्यू, अ, में पुट करेंगे minus b plus under root b square minus four c by two a, तो हो जाएगा, चूँकि माइनस होता है थ्री माइनस में है तो थ्री प्लस में हो जाएगा, प्लस अंडर रूट थ्री के square minus four into one into minus one और बाई टू इंटू वन हो जाएगा। तो ये हो जाएगा alpha equal to three plus और, अ, अंडर रूट हो जाएगा थ्री का स्क्वायर नाइन, माइनस हो जाएगा माइनस माइनस प्लस फोर और बाई टू हो जाएगा। तो ये आ गया alpha equal to three plus now under root नौ चार तेरह हाँ बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो नौ चार तेरह बाई टू हो गया। तो इस तरह से हम क्या करते हैं कि अल्फ़ा का वैल्यू जो हम उसमें पुट किए हैं और उसका वैल्यू जो हो गया ए बराबर three plus under root thirteen by two हो गया। तो ये हो गया अल्फ़ा का वैल्यू हो गया। चूँकि अंडर रूट तेरह का वैल्यू नहीं निकलता है, निकलता तो इसका डेसिमल में आता है तो हम कहते हैं बीटा का वैल्यू। बीटा का वैल्यू में सेम वैसा ही करेंगे, सिर्फ माइनस प्लस थ्री और माइनस हो जाएगा अंडर रूट थ्री के square minus four into one into minus one by two into one हो जाएगा। बीटा इक्वल टू थ्री हाँ माइनस हो जाएगा अंडर रूट नौ, तीन का स्क्वायर नौ और प्लस चार बाई टू हो जाएगा। तो beta equal to minus three under root नौ चार तेरह बाई टू, जो कि इसका आंसर है। ठीक है, thank you, like and subscribe and share.